नमस्ते दोस्तो आज हम टेस्टी मावे से गुलाब चामबुन बनाने जा रहे हैं इसे बनाना बहुत ही आसान है सिफ मेज़िमेंट्स का आप ध्यान रखिएगा और आपकी भी ये रेसिपी बिल्कुल ही परफेक्ट बनेगी दोस्तो सबसे पहले हम ले लेंगे 200 ग्राम जि आप सबी चीजों को अच्छे से गद्दू कस कर लीजिएगा दोस्तो ताकि कोई भी गुटलियां इसमें ना रहें अब हम डाल देंगे एक चुथाई कप जितने पीसी हुई चीनी चीनी को हमें फ्रेश पीसना है और उसी के बाद हम इसमें डालेंगे एक कप जितना मैद यह मेरा वन कप 240 मल जितना है साथ ही डाल देंगे चुटके बर केसर इससे बहुत ही अच्छे कुश्बू आती है दोस्तो एक बार हम इसे साइड में रख देते हैं और चाशनी के लिए हम ले लेते हैं दो कप जितनी चीनी साथ ही डाल देंगे दो कप जितना पानी और अगर आपको इलाइची पसंद है तो दो से तीन इलाइची इसमें आप डाल दीजेगा अब हम इसे रख देते हैं पकने के लिए और हमारे गुलाब जांबू के बाटर में हम आखिर में डाल देंगे एक टीस्पून जितना बेकिन सोडा और इसे अब हम अच्छे से मिला लेंगे इसे मसल मसल कर हमें इसका आटा लगा लेना है जैसे हम आटा लगाते हैं बस उसी प्रकार हम इसे मसल मसल कर रेडी कर लेंगे दोस्तो इसमें हमें पानी की जरूरत नहीं लगेगी बस दिखाए गए तरीके से हमें बहुत ही अच्छे से इसे मसल मसल कर चिकना कर लेना है मावे से जब आप गुलाब जामबुन बनाते हैं तो एक चीज का आपको खास द्यान रखना है दोस्तों कि जो हम आटा लगाएंगे उसे हमें अच्छे से मसल मसल कर चिकना कर लेना है इसमें हमें दूर की आवशक्ता नहीं रहेगी हमने इसमें मावा डाला है तो ये अच्छे से गून जाएगा आप देख सकते हैं कम से कम 7-8 मिनिट तक इसे मैंने अच्छे से गून लिया है और इसका एकदम ही स्मूध आटा बनकर तयार है तो अब हम इसकी एक छोटी सी लूई तोड लेते हैं जितना हमारा छोटा लिंबू रहता है बस उसी साइस की हमें इसकी लूई तोड लेनी है और हम इसका बॉल बनाकर रेडी कर लेंगे जब आप इसका बॉल बनाए तो एक चीज़ का ध्यान रखना है कि इसमें कोई भी सिर्वटे नहीं होनी चाहिए नहीं तो जब आप इसे फ्राइ करेंगे तो ये फट सकते है तो हलके हातों से हम इसे अच्छे से राउन गुमा लेंगे ताकि कोई भी सिर्वटे इसमें ना रहे कडाई में तेल गरम करने के लिए रख दिया है साथ ही हम अब जो मावे के बॉल्स बनाके रेडी कर लिये हैं वो डाल देंगे और इसे मीडियम टू लो फ्लेम तक पकने देंगे जब तक बॉल्स अपने आप उपर नहीं आते हैं तो हम कड़्ची इसमें नहीं डालेंगे दोस्तों फिर हलके आतों से हम इसे टर्न करते हुए पका लेंगे हमें इसे अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक पका लेना है आप देख सकते हैं ये जो मावे के बॉल्स है ये कितने कुपसुरत दिख रहे हैं बस पांची मिनिट में ये बनकर तयार हो जाएंगे तो इसी प्रकार हम अपने सारे बॉल्स बना कर रेडी कर लेंगे दोस्तों तब तक जो हमारी चाशनी है वो भी पक कर तयार हो जाएगी बस इसी प्रकार हमें सारे बॉल्स हमारे रेडी कर लेने हैं और ये बन चुके हैं इस मेशरमेंट से टोटल 55 पेसिस मेरे बने हुए है आप आप चाशने भी देख सकते हैं ये अच्छे से गाड़ी हो चुकी है दोस्तो हमें इसमें बहुत जागा या एक तारी चाशने नहीं लगेगी सिर्फ गाड़ी चाशने आपको बनानी है अगर आप मेरी चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा साथ ही बेल आइकन को भी दबाना ना भूनना ताकि मेरी नई रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुंचे आप देख सकते हैं इसकी कोई तार नहीं आ रही है लेकिन ये काफी चिप-चिपी है तो बस ये ही आपको रखनी है ये बिल्कुल ही परफेक्ट है दोस्तो तो गैस की फ्लेम को अब हम बन कर देते हैं साथ ही जो हमने मावे के बॉल्स बना के रेडी कर लिये थे वो सारे इसमें डाल देंगे और अब हम इसे धक कर रख देंगे इसे हम 15 मिनिट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे दोस्तो उसी के बाद हम इसका धकन अटा कर चेक करेंगे आप देख सकते हैं ये कितने प्यारे दिख रहे हैं और काफी फूल चुके हैं इसके लिए हमेशा आप बड़ा पतीला लीजिएगा ताकि ये बहुत ही अच्छे से शुगर सिरफ सोप कर सके चलिए मैं एक तोड़ कर भी आपको बता देती हूँ ये बहुत ही सॉफ्ट एंड स्पॉंजी बने हुए हैं तो ये रेसिपी को आप ज़रो से ट्रै करिएगा और अपने अनुबब मेरे साथ शेयर करिएगा वीडियोस पसंद आएं तो चैनल को लाइक करिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलेज के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना मिलेंगे दुबारा नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई एंड टेक केर